lebanon में लगातार दूसरे दिन भी ब्लास्ट पेजर के बाद वॉकी टॉकी में विस्फोट धमाके में करीब 20 लोगों की मौत की खबर है। हादसे में 400 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं, जिनके जनाजे के वक्त हादसा जोरदार ब्लास्ट हुआ। hezbollah सांसद के बेटे का जनाजा निकला था। पेजर धमाके में मारा गया था सांसद का बेटा। धमाके में करीब 20 लोगों की मौत की खबर है। हादसे में 400 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। lebanon किस तरीके से दहल रहा है, hezbollah israel की इलेक्ट्रॉनिक जंग देखी जा रही है और इस जंग में पहले पेजर का इस्तेमाल किया गया और अब वॉकी टॉकी का इस्तेमाल किया गया। अब आप इससे खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि लड़ाई अब किस तरीके से जा पहुंची है। एक रणनीति के तहत ये ब्लास्ट किए जा रहे हैं। israel की नई धमकी तो दूसरे तरफ lebanon को किस तरीके से निशाना बनाया जा रहा है। पहले पेजर के माध्यम से और अब वॉकी टॉकी को माध्यम बनाया गया ब्लास्ट के लिए, धमाके के लिए। और इसकी बानगी आप तस्वीरें देखिए किस तरीके से इसकी पूरी रणनीति तैयार की गई, वॉकी टॉकी का इस्तेमाल किया गया, मास्टर प्लान वॉकी टॉकी के सहारे इस पूरी वारदात को अंजाम दिया गया। आपको बता दें कि बीते दिन पेजर से कई जगह धमाके किए गए और अब वॉकी टॉकी के सहारे धमाके किए जा रहे हैं। दो दिन हजारों धमाके हो रहे हैं। और आपको ये भी बता दें कि एक बड़ी चुनौती है, पेजर में धमाका, उसके साथ वॉकी टॉकी में धमाका किया जाता है। और अब आपको हम ग्राफिक्स के जरिए बताने की कोशिश करते हैं कि आखिरकार कब कब ये धमाके हुए हैं। 17 सितंबर को अगर आप देखेंगे और 18 सितंबर, 400 से ज्यादा लोग 18 सितंबर को घायल हुए, जबकि इसके पहले 17 सितंबर की अगर बात करते हैं तो पेजर में धमाका होता है, वारदात को अंजाम दिया जाता है। दो दिन में हजारों धमाके स्वाहा किया जा रहा है lebanon में। 18 सितंबर में 20 लोगों की मौत की खबर है, जो जानकारी हमारे तक सामने आ रही है। 4000 लोग 17 सितंबर को भी इस पूरे घटना में घायल हुए हैं। इसके अलावा पेजर से धमाका पहले कराया जाता है और उसके बाद अब वॉकी टॉकी का सहारा लिया जाता है। एक एक करके अलग अलग स्ट्रेटजी के साथ ये धमाके किए जा रहे हैं। दो दिन में हजारों धमाके अब तक हो चुके हैं, जो जानकारी सामने आ रही है। 4000 से ज्यादा लोग अब तक घायल बताए जा रहे हैं इस पूरी की पूरी घटना में। 17 सितंबर और 18 सितंबर दो दिन में हजारों धमाके होते हैं। lebanon को किस तरीके से निशाना बनाया जा रहा है और घर में मोबाइल या फिर वॉकी टॉकी हर तरीके से lebanon को निशाना बनाया जा रहा है। आपको यह भी बता दें कि 4000 लोग अब तक घायल बताए जा रहे हैं इस पूरे lebanon के हमले में। hezbollah के तीन सदस्य भी ढेर होने की खबर है। तो lebanon हमले में hezbollah के तीन सदस्य ढेर हुए हैं और इसके अलावा वॉकी टॉकी में विस्फोट से मारे गए hezbollah ने सदस्यों की तस्वीर अब जारी की है। जो सदस्य hezbollah ने तस्वीर जिनकी जारी की है वो विस्फोट में मारे गए हैं। जो जानकारी सामने आ रही है, hezbollah ने अपने सदस्यों की तस्वीर जारी की है। तीन सदस्य ढेर हुए थे hezbollah के। वॉकी टॉकी में विस्फोट और इस विस्फोट के साथ तीनों सदस्य hezbollah के ढेर हुए। इसके अलावा वॉकी टॉकी में हुए विस्फोट में मारे गए, जिसके बाद अब इनकी तस्वीर जारी की गई है। ये तस्वीर आप देखिए, hezbollah ने अपने तीन सदस्यों की तस्वीर जारी की है। किस तरीके से जंग अब थमने का नाम नहीं ले रही है, जंग लगातार बढ़ती जा रही है। पहले पेजर से हमला, वॉकी टॉकी से हमला, विस्फोट और अब इन सदस्यों की तस्वीर hezbollah ने जारी की है। जो सदस्य ढेर हुए हैं hezbollah के, उनकी तस्वीर जारी की गई है। तो इस पूरे हमले में, विस्फोट में 32 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है, जबकि 4000 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। 32 लोगों की मौत और 4000 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। ये जंग अब किस तरीके से आगे बढ़ रही है, hezbollah की ये युद्ध अब थमने का नाम नहीं ले रहा है और एक अलग-अलग रणनीति के साथ ये विस्फोट कराए जा रहे हैं। पहले पेजर को माध्यम बनाया गया और अब वॉकी टॉकी का इस्तेमाल करके ये अलग-अलग जगह ब्लास्ट कराए गए। तो lebanon में इस वक्त दहशत का माहौल है। पेजर के बाद वॉकी टॉकी का इस्तेमाल, लैपटॉप, फोन, सोलर पैनल, तमाम तरीके से हर हथकंडा अपनाया जा रहा है, हर हथकंडा अपनाया जा रहा है। hezbollah ने अपने सदस्यों की तस्वीर जारी की है। lebanon हमले में hezbollah ने 32 सदस्य अपने बताए हैं जो ढेर हुए हैं। वॉकी टॉकी में जो विस्फोट हुआ उसी के साथ hezbollah के ये सदस्य ढेर हुए हैं। वॉकी टॉकी में विस्फोट में मारे गए। ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं। lebanon को किस तरीके से निशाना बनाया जा रहा है, यहां पर दहशत का माहौल है और lebanon में इस वक्त दहशत का माहौल बना हुआ है। पेजर के बाद अब यहां पर वॉकी टॉकी के साथ laptop, phone, solar panel, system, fingerprint और रीडिंग मशीन तक रेडियो में सीरियल ब्लास्ट हो रहे हैं। धमाकों की इस दूसरी सीरीज में lebanon के करीब 20 लोगों की मौत हो चुकी है, तो उधर 400 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। ज्यादातर धमाके उस वक्त हुए जब hezbollah ने कि कमांडर इन डिवाइस को हाथ में पकड़े हुए थे। इन्हें hezbollah ने पेजर की तरह पांच महीने पहले ही खरीदा था। विस्फोट उस वक्त हुआ जब hezbollah ने के सांसद का जनाजा जा रहा था और किस तरीके से इस वारदात को अंजाम दिया गया। ये छह तस्वीरें आप देखिए, वॉकी टॉकी में विस्फोट होता है। दूसरी तस्वीर, करीब 20 लोगों की मौत हुई है और इस पूरे ब्लास्ट में, और ये छह तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से इस पूरे विस्फोट को अंजाम दिया जा रहा है। करीब 20 लोगों की मौत हुई है। तीसरी तस्वीर में आप देखेंगे तो 400 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। जनाजे के वक्त ब्लास्ट होता है। एक के बाद एक कई तरह के, के धमाके किए जाते हैं। israel की धमकी लगातार जारी है, मानने को तैयार नहीं israel. और दूसरे तरफ lebanon को निशाना बनाया जा रहा है। पेजर पहले और उसके बाद walkie talkie, laptop, phone, solar panel, तमाम तरीके से ब्लास्ट किए जा रहे हैं। आपको बता दें कि धमाके उस वक्त होते हैं जब hezbollah के कमांडर इन डिवाइस को हाथ में पकड़े हुए थे। इन्हें hezbollah ने पेजर की तरह पांच महीने पहले ही खरीदे था। विस्फोट उस वक्त होता है जब hezbollah के एक सांसद के बेटे का जनाजा निकल रहा था, उसी वक्त विस्फोट होता है। पेजर के बाद वॉकी टॉकी ब्लास्ट मिलाकर अब तक इकतीस लोगों की मौत हो चुकी है। मंगलवार सत्रह सितंबर को lebanon और सीरिया के कई शहर ऐसे हैं जहां पर एक साथ pager blast होता है। तब सैकड़ों पेजर करीब घंटे भर के अंतराल में फट जाते हैं। ग्यारह लोग मारे गए थे, करीब चार हजार से ज्यादा लोग जख्मी हो गए थे। और इस पेजर हमले के लिए hezbollah ने israel की खुफिया एजेंसी मोसाद को जिम्मेदार ठहराया है। तो बम ऑफ मोसाद इसीलिए कहा जा रहा है क्योंकि एक के बाद एक पहले पेजर के माध्यम से ब्लास्ट कराए जाते हैं और उसके बाद वॉकी टॉकी को माध्यम बनाया जाता है। सत्रह सितंबर, उन्नीस सितंबर, ये अलग अलग तरीके से ग्राफिक्स के जरिए भी हम आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं। चार हजार लोग सत्रह सितंबर को हमले में घायल होते हैं। उन्नीस सितंबर को वॉकी टॉकी में धमाका कराया जाता है, यानी कि आज इस धमाके में करीब बीस लोगों की मौत की खबर है। चार सौ से ज्यादा लोग इस पूरे ब्लास्ट में अब तक घायल बताए जा रहे हैं। एक एक पॉइंट्स हम आपको बारीकी से समझाने की यहां पर कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार lebanon को किस तरीके से यहां पर लोग यहां पर दहशत में हैं, किस तरीके से यहां पर ब्लास्ट कराए जा रहे हैं। इकतीस लोगों की वॉकी टॉकी ब्लास्ट में अब तक मौत हो चुकी है। 17 सितंबर पर अगर हम नजर डालते हैं तो पेजर में धमाका कराया गया और इस पेजर के धमाके में भी 11 लोगों की मौत हुई थी। एक तरफ 31 लोगों की मौत तो दूसरे तरफ 11 लोगों की मौत। दो तरीके से इस पूरे के पूरे ब्लास्ट को आप समझ सकते हैं, एक तरफ पेजर, दूसरे तरफ वॉकी टॉकी, और अलग-अलग हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। ताइवान के रक्षा मंत्रालय ने भी इस बात से इनकार किया है कि इन्हें lebanon में हुए ब्लास्ट के बारे में उन्हें पहले से जानकारी थी। सीएनएन ने भी दावा है किया है कि pager blast को israel की खुफिया एजेंसी मोसाद और इजरायली सेना ने संयुक्त रूप से अंजाम दिया। israel ने इसे स्वीकार तो नहीं किया, लेकिन इसमें अपना हाथ लेने से इनकार भी नहीं किया। पेजर विस्फोटों के बाद पेजर पर ताइवानी ब्रांड गोल्ड अपोलो के लेवल दिखाई दिए थे। जब ताइवान से पूछा गया कि क्या israel ने हमले के बारे में ताइवान को पहले बता दिया था, इस पर ताइवान के रक्षा मंत्री वेलिंगटन कू ने कहा है कि यह सही नहीं है। और सीधे चलेंगे अपने संवाददाता अजीत प्रताप का रुख करेंगे। अजीत, पहले 17 सितंबर हमने आपसे इस बारे में बातचीत की, पेजर में धमाका हुआ, तमाम तरीके की आपने जानकारी दी थी, और अब वॉकी टॉकी को हथकंडा के साथ माध्यम बनाया गया, तमाम हथकंडे अपनाए जा रहे हैं। अब एक बहुत बड़ा माध्यम वॉकी टॉकी को बनाया गया। क्या है ये जंग अब कहां तक जाने वाली है और ये जंग फिलहाल तो नहीं थम पा रही है? अजीत
सूर्या, देखिए एक साल से ये जंग चल रही है। पिछली सात अक्टूबर को हमास ने israel पर हमला किया था और उसमें काफ़ी लोगों की मौत हुई थी और उसके बाद हमास के जो आतंकवादी हैं इजरायली लोगों को बंधक बनाकर भी वो फ़लस्तीन की तरफ, वेस्टर्न gaza की तरफ ले गए थे और अभी भी उनमें से कुछ बंधक अभी भी मौजूद हैं।
जी।
और पिछली सात अक्टूबर के बाद से israel और हमास के बीच, israel और hezbollah के बीच ये युद्ध चल रहा है, लगभग एक साल होने को है।
हम्म
तो अभी तक ये युद्ध परंपरागत हथियारों से होता था, मिसाइल, रॉकेट, इस एंटी टैंक मिसाइल इस तरह दोनों तरफ से फेंके जाते थे।
जी
लेकिन पहली बार है और हम ह्यूमन हिस्ट्री में भी देखेंगे कि इस तरह का तकनीकी रूप से इतना इस तरह का ब्लास्ट करा के और ज़बरदस्त नुकसान पहुंचाना, हालांकि israel ने अभी स्वीकार नहीं किया है, न प्रधानमंत्री कार्यालय की ओर से कोई बयान आया है, न israel की सेना के द्वारा कोई बयान दिया गया, लेकिन दुनिया भर के एक्सपर्ट मान रहे हैं कि ये israel की आर्मी की जो यूनिट है एट टू डबल ज़ीरो, ये सबसे खतरनाक यूनिट है israel की और ख़ास करके मिलिट्री इंटेलिजेंस की।
बिल्कुल। हम्म
और उसी को बताया जा रहा है कि इसने जब कुछ महीनों पहले जब ये पेजर ऑर्डर किए गए ताइवान की कंपनी गोल्ड अपोलो से, तो वहाँ से बीच में हैक कर लिया गया इन पेजरों को और इनके रीमैन्युफैक्चर करके इनमें एक्सप्लोसिव डाले गए और उसके बाद इसकी सप्लाई की गई। और जब चूँकि पेजर hezbollah के लोग इस्तेमाल करते हैं, उसके आतंकवादी इस्तेमाल करते हैं, उसके लड़ाके इस्तेमाल करते हैं, तो एक सीक्रेट कोड के ज़रिए सत्रह तारीख को लगभग भारतीय समय के अनुसार साढ़े तीन बजे इन लगभग पाँच हज़ार पेजरों में विस्फोट कराया गया और जिसके चलते ज़बरदस्त नुकसान हुआ hezbollah को और जिसमें ग्यारह लोगों की मौत हुई थी और लगभग चार हज़ार से ज़्यादा लोग घायल हुए थे इसमें।
जी। जी।
तो कुल मिलाकर पूरी दुनिया पहले तो चौंक गई कि इस तरह से भी कैसे वार हो सकता है किसी दो कंट्री के बीच या किसी संगठन और किसी देश के बीच। लेकिन बाद में ये सभी एक्सपर्ट मान रहे हैं कि ये कारनामा israel के द्वारा ही किया गया है, लेकिन भले ही वो इसको स्वीकार नहीं कर रहा। तो जो पेजर इस्तेमाल किए गए और उसके बाद कल जिस तरह से जब उन जो पेजर में विस्फोट के बाद जिनकी मौत हुई थी उनका जनाजा निकल रहा था, उसमें बहुत लोग शामिल हुए थे, तो उसमें वाकी टाकी का इस्तेमाल किया जा रहा था।
जी। हम्म।
कल वाकी टॉकी में भी विस्फोट कराया गया। ऐसा लगता है कि उसे भी israel की मिलिट्री की जो यूनिट है एट टू डबल ज़ीरो उसने हैक कर लिया था और उसमें एक्सप्लोसिव डालकर उसे विस्फोट कराया गया और ज़बरदस्त नुकसान हुआ, क्योंकि जब पाँच हज़ार पेचर पे, पेजरों में धमाके हुए तो सिर्फ ग्यारह लोगों की मौत हुई, लेकिन वॉकी टॉकी में जब धमाके हुए तो इससे इकतीस लोगों की मौत बताई जा रही है और सैकड़ों लोग घायल हैं। तो कुल मिलाकर देखा जाए कि पिछले एक साल से जो युद्ध चल रहा है israel और हमास और hezbollah के बीच में, तो ये इसमें पहले israel ज़रूर नुकसान उठाना पड़ा israel को, लेकिन अब हमास के ऊपर जिस तरह से हमला कर रहा है israel और hezbollah के ऊपर जिस तरह से हमले हो रहे हैं, निश्चित तौर पर इन दोनों आतंकवादी संगठनों को काफ़ी बड़ा नुकसान हुआ है।
हम्म।
और कल जिस तरह से पिछले दो दिन से हमले हुए, तो अब साउथ ले, lebanon में खास करके ईस्ट बेका वैली है, वहाँ पर इन इलाकों में जहाँ पर हमास का गढ़ माना जाता है ईस्ट बेका वैली, वहाँ पर ये धमाके किए गए।
हम्म। जी।
और अब हालत यह है कि सोलर पैनल्स, रेडियो सेट्स और कंप्यूटर वगैरह, टीवी सेट्स वगैरह का भी इस्तेमाल hezbollah लोग नहीं कर रहे, hezbollah के लड़ाके नहीं कर रहे हैं और जितनी भी डिजिटल डिवाइस है इनसे दूर रख रहे हैं अपने आप को, क्योंकि उनका अंदेशा है कि शायद israel इसमें भी रीमैन्युफैक्चर करके एक्सप्लोसिव डाल चुका है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में और उससे भी विस्फोट कराया जा सकता है और उसके बाद ज़बरदस्त नुकसान हो सकता है। तो एक तरह से माना जाए कि lebanon में, पूरे lebanon में, खास करके south Lebanon, east Bekaa valley में काफ़ी जिस तरह से israel ने अपना ऑपरेशन शुरू किया है, इससे ज़बरदस्त नुकसान हुआ hezbollah को।
जी।
और इसीलिए israel lebanon के प्रधानमंत्री ने भी बोला कि ये lebanon की संप्रभुता पे हमला है और वो इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे, वो कड़ा हमला करेंगे।
hezbollah का जो नसरुल्लाह है, जो प्रमुख, उसने भी कहा कि वो बदला लेंगे, लेकिन फ़िलहाल स्थिति ये है कि वो अपने आप को हमलों से बचा रहे हैं और पिछले दो दिनों से जिस तरह से उनको नुकसान हुआ है, फ़िलहाल वो कोशिश यही कर रहे हैं कि जो भी डिजिटल डिवाइस इन लड़ाकों के पास या आतंकवादियों के पास हो उससे दूर रहें, क्योंकि अब माना जा रहा है कि पेजर में विस्फोट हुआ, वॉकी टॉकी में विस्फोट हुआ, सोलर पैनल्स में भी विस्फोट हो सकता है और जितनी भी डिजिटल डिवाइस हैं उसमें भी विस्फोट कराया जा सकता है, ऐसा मानना है hezbollah और lebanon के लोगों का।
हम्म जी बिल्कुल जी बिल्कुल। अजीत, मैं आपसे ये भी समझना चाहूंगा, israel ने हमले के बारे में ताइवान को पहले बता दिया था, इस बात की भी जानकारी यहां पर निकलकर सामने आ रही है?
नहीं, देखिए, जो जानकारी सामने आई है कि hezbollah ने ताइवान को ऑर्डर दिया 5000 पेजरों का और जब ताइवान ने इसको एक्सपोर्ट किया तब रास्ते में कहीं हैक कर लिया गया israel की जो मिलिट्री की मिलिट्री इंटेलिजेंस की जो एट टू डबल ज़ीरो यूनिट है, और उसने इसे हैक करके शायद हंगरी में बताया जा रहा है, हंगरी में इसे रीमैन्युफैक्चर किया गया और इसमें जो एक्सप्लोसिव है वो पेजरों में डाला गया और उसके बाद ये सप्लाई किया गया hezbollah lebanon में।
जी। हम्म
और जब इसके इसका इस्तेमाल लड़ाके करने लगे, आतंकवादी करने लगे, तो सत्रह तारीख को ये शुरू किया गया और एक सीक्रेट कोड के ज़रिए इन सभी 5000 पेजरों में विस्फोट कराए गए।
हम्म जी
आ, उसके बाद कल वॉकी टॉकी में भी विस्फोट कराए गए। ऐसा माना जा रहा है कि वॉकी टॉकी भी israel की जो इंटेलिजेंस यूनिट है उसने हैक कर ली थी और उसमें भी रीमैन्युफैक्चर करके एक्सप्लोसिव डाला गया है, इसीलिए उसमें विस्फोट हो रहा है।
हम्म
तो ऐसे में बिल्कुल जितनी भी डिजिटल डिवाइसेस हैं, lebanon के लोगों का मानना है कि शायद israel जो भी सप्लाई होती है lebanon में hezbollah को, आ, वो रास्ते में कहीं हैक करता है और आ, उसके बाद आ, उसमें विस्फोटक डालकर जिस तरह से ये विस्फोट करा रहा है, बड़ा नुकसान hezbollah के लोगों को करा रहा है। तो इससे एक भय का भी माहौल है। पूरी दुनिया में लोग मान रहे हैं कि ये हमला किसी और ने नहीं बल्कि israel की जो आर्मी है उसी ने कराया है। हालांकि israel की तरफ से अभी कुछ भी नहीं बोला गया है, उसने हमले की जिम्मेदारी भी नहीं ली है।
जी।
इसके अलावा कोई भी जो अन्य संगठन होते हैं, चाहे वो आतंकवादी हो या किसी अन्य संगठन में भी इस हमले की जिम्मेदारी नहीं ली, लेकिन दुनिया भर के एक्सपर्ट यही मान रहे हैं कि ये हमला israel के द्वारा कराया गया है, israel की जो आर्मी की यूनिट है उसने ही कराया है। सूर्या,
बिल्कुल, israel ने धमका कराया है, दुनिया भर के एक्सपर्ट से मान रहे हैं। अजीत, ये जंग कहां तक जाएगी? जो इलेक्ट्रॉनिक जंग चल रहा है, इलेक्ट्रॉनिक वार ही चल रहा है, ये जंग कहां तक जाएगी? क्योंकि फिलहाल तो ऐसी स्थिति है कि आप दो दिन पहले देखी वही तस्वीर, वही तस्वीर हमने आज देखी, बस सिर्फ माध्यम बदल गया है, पहले पेजर और अब वॉकी टॉकी।
हाँ बिल्कुल सूर्या, देखिए पेजर, वॉकी टॉकी और आगे चलकर हो सकता है मोबाइल भी यदि हैक कर लिया गया तो मोबाइल के ज़रिए भी, चूँकि हर आदमी आजकल दुनिया में इस्तेमाल करता है मोबाइल फ़ोन, और यदि किसी कंपनी के द्वारा भेजा जाता है और उस बीच में हैक कर लिया गया, उसमें एक्सप्लोसिव लगा दिया गया, तो ये काफ़ी खतरनाक हो सकता है।
जी।
और आजकल पूरी दुनिया में, चाहे वो आतंकवादी संगठन हो, चाहे वो कोई कंट्री हो, सभी जगह डिजिटल डिवाइसेस का इस्तेमाल होता है। भारत में खास करके जिस तरह से डिजिटल रेवोल्यूशन किया जा रहा है केंद्र सरकार के द्वारा, राज्यों के द्वारा, तो यहाँ पर भी, और ऐसे में पूरी दुनिया में इस तरह का डिजिटल डिवाइसेस उपयोग की जाती हैं।
जी।
पेजर का इस्तेमाल भारत में भी बहुत पहले होता था, 20 साल पहले, लेकिन जिस तरह से भारत में दूरसंचार क्रांति आई तो पेजर की जगह मोबाइल आए और फिर अब एंड्रॉयड फ़ोन्स उनकी जगह ले चुके हैं।
बिल्कुल।
एक तरह से मिनी कंप्यूटर कहा जाएगा जो आजकल के फ़ोन हैं।
हम्म।
तो ऐसे ही lebanon में भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस जितनी भी हैं, उससे hezbollah के लोग दूर रह रहे हैं, अपने आप को दूर कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा मानना है उन लोगों का कि शायद israel ने जब सप्लाई की गई होगी तो हर जगह हैक कर लिया और हैक करके उसमें एक्सप्लोसिव डाल दिए गए और एक्सप्लोसिव डालकर जिस तरह से विस्फोट हो रहा है, जिस तरह से hezbollah को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, ऐसा माना जा रहा है कि शायद ये मामला अभी आगे और चलेगा।
जी।
और जिस तरह से।
बिल्कुल, ये, ये जंग फिलहाल तो थमने का नाम नहीं ले रही है और संकेत भी इसी तरह के मिल रहे हैं। बहुत शुक्रिया आपका अजीत करेंगे तमाम जानकारी के लिए और तमाम अलग अलग तथ्यों के साथ आपने जानकारी दी, इसके लिए भी बहुत शुक्रिया आपका। lebanon के कई घरों में एक बार फिर से पेजर फटे हैं, जो जानकारी सामने आ रही है। कार, बाइक, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण बताए जा रहे हैं जहां पर धमाके हुए हैं। सोलर पैनल को भी निशाना बनाया जाता है। बायोमेट्रिक मशीन, रेडियो में भी धमाके की खबर मिल रही है। lebanon के कई घरों में एक बार फिर से पेजर फटे हैं। कार, बाइक, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण बताए जा रहे हैं जहां पर धमाके किए जा रहे हैं। सोलर पैनल को भी निशाना बनाया जाता है। बायोमेट्रिक मशीन, रेडियो तक में धमाके होते हैं। lebanon के कई घर बताए जा रहे हैं जहां पर एक बार फिर से पेजर फटे हैं। कार, बाइक, इलेक्ट्रॉनिक्स उपकरण जहां पर धमाके होते हैं और lebanon इस वक्त दहशत में है, लोग डरे हुए हैं। hezbollah और israel की इलेक्ट्रॉनिक जंग जिस तरीके से जारी है, तमाम तरीके के अलग-अलग माध्यमों को बनाकर ये ब्लास्ट कराए जा रहे हैं। hezbollah की लेबनानियों से अपील है, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण बंद करने की अपील की गई है। फोन, पेजर, रेडियो, पीडीए सब कुछ बंद करने की अपील की गई है। लगातार हो रहे विस्फोट के बाद ये फैसला लिया है। दो दिन से धमाके से करीब 31 लोगों की अब तक मौत हो चुकी है। फोन, पेजर, रेडियो, पीडीए सब कुछ बंद कर दिया जाए, अपील की जा रही है। लगातार हो रहा विस्फोट और उसके बाद एक बड़ा फैसला लिया गया है। पहले पेजर, वॉकी टॉकी, तमाम तरीके से अलग-अलग इलेक्ट्रॉनिक उपकरण को माध्यम बनाया जा रहा है ब्लास्ट के लिए और इसी के कारण ये अपील की गई है। दो दिन में धमाके से करीब 31 लोगों की मौत हो चुकी है। लगातार एक के बाद एक ब्लास्ट हो रहे हैं। मोसाद का ये मास्टर प्लान थमने का नाम नहीं ले रहा है, क्योंकि जंग ये बढ़ती जा रही है और ये जंग फिलहाल थमने का नाम नहीं ले रही है। israel की नई धमकी है, लेकिन फिलहाल जो तस्वीर हम देख पा रहे हैं वो तस्वीर बहुत भयानक है और इसीलिए बम ऑफ मोसाद इसे कहा जा रहा है। hezbollah israel की इलेक्ट्रॉनिक जंग जारी है। उधर lebanon में दो आत्मघाती विस्फोट के बाद दहशत का माहौल बना हुआ है। 18 सितंबर को हुए भयावह ब्लास्ट में करीब 20 लोगों की मौत की खबर है। तो इसके साथ ही ये हादसा सिलसिलेवार तरीके से होना शुरू हुआ। घर, car, bike, walkie talkie, biometric machine, solar panel में एक एक करके ब्लास्ट होने शुरू हुए। मिनटों में lebanon के कई इलाके धुआं धुआं हो गए और इस भयानक ब्लास्ट की तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देखकर अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से, किस कदर आखिरकार इस धमाके की प्लानिंग रची गई होगी। किसी को अंदाजा तक नहीं होगा कि एक साथ सैकड़ों जगहों पर ताबड़तोड़ विस्फोट हो सकते हैं। ये छह तस्वीरें आप देखिए, घर, car, bike, walkie talkie, biometric machine, solar panel, हर जगह सिर्फ और सिर्फ ब्लास्ट आप देख पाएंगे।